तो एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं आपके अपने परिवार Accountingguru में। तो बेटा जी आज की क्लास में हम डिस्कस करने जा रहे हैं Trial Balance के बारे में बात करेंगे। और ये जो Trial Balance है, ध्यान दीजिएगा ज़रा, ये जो आपका Trial Balance है ये आपका समराइजेशन का पहला पार्ट है। समराइजेशन का क्या है? पहला पार्ट है। अब आप कहोगे कि सर ये समराइजेशन क्या है? तो बेटा जी अगर आपने अकाउंट की डेफिनेशन पढ़ी है तो अकाउंट की डेफिनेशन क्या कहती है? Account is a art of recording. Account is a account is a art of recording, classification और अब अगला क्या था आपका? समराइजेशन, है ना? यही आपकी डेफिनेशन थी। Account is the art of the recording, classification, summarization of the financial transaction in the significant manner. यही आपकी प्रॉपर डेफिनेशन है ना। तो आप ये देखो, रिकॉर्डिंग आपने डन कर लिया, ए मालिक, ए भैया सामने, रिकॉर्डिंग आपने किसके माध्यम से समझ लिया? आपने रिकॉर्डिंग कैसे समझ लिया? जर्नल एंट्री के माध्यम से। हो गया कि नहीं हो गया? हो गया ना। क्लासिफिकेशन के लिए आपने किसका सहारा लिया? आपने लेज़र का सहारा लिया। और जर्नल एंट्री और लेज़र के बीच में आपने एक चीज़ और पढ़ी ली जिसका नाम क्या था आपका? Subsidiary book. सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? सब्सिडरी बुक। यानी ये चीज़ें आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हम समराइजेशन के पोर्शन की तरफ क्या करने जा रहे हैं, बढ़ने जा रहे हैं। और समराइजेशन का जो पहला पोर्शन है वो क्या कहलाता है आपका? Trial Balance कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा आपका? Trial Balance कहलाता है। अच्छा, आपको पता है हिंदी में इसका नाम क्या है? हिंदी में इसको कहते हैं तलपट, यानी जो तल पे है उसी को उठा के पटक, उसी को उठा के क्या करो, पटक। पटक का मतलब है यहाँ पे पोस्टिंग से है, पटक का मतलब यहाँ पे पोस्टिंग से है। अब आप कहोगे कि सर कौन सी पोस्टिंग? बेटा जी जर्नल एंट्री से डाटा आपका किस में जाता है? लेज़र में जाता है। जर्नल एंट्री से डाटा किस में जाता है? लेज़र में जाता है। तो ऑब्वियसली लेज़र से डाटा आप किस में जाएगा? Trial Balance में ही तो जाएगा। लेज़र से डाटा किस में जाएगा? Trial Balance से जाएगा। और आपको मैं बताऊं, जो लेज़र में आप बैलेंस सीडी फाइंड आउट करते थे, जो लेज़र में आप क्या फाइंड आउट करते थे? बैलेंस सीडी फाइंड आउट करते थे, उसी की पोस्टिंग आपको किस में करनी है? Trial Balance में करनी है।
मैं, मुझे बोलने दीजिए, ठीक है, मुझे बोलने दीजिए, पैसा मैं लेता हूँ, आप नहीं, ठीक। तो कहने का मतलब ये है कि आप देखो, जर्नल एंट्री आपने सीखा, आपने लेज़र सीखा, अब आप क्या सीखने जा रहे हैं, Trial Balance सीखने जा रहे हैं। तो जब आप Trial Balance के फॉर्मेट की बात करेंगे तो पहली बात तो ये जान लीजिए, जो Trial Balance होता है वो बेटा हमेशा end of the particular period में बनाया जाता है। मैं यहाँ पे पर्टिकुलर ईयर नहीं लिख रहा हूँ, बल्कि मैं क्या लिख रहा हूँ, पर्टिकुलर पीरियड लिख रहा हूँ। अच्छा, पर्टिकुलर पीरियड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि अगर आपको किताबों को क्वार्टरली प्रिपेयर करना है तो आप तीन महीने का डाटा इस्तेमाल करिए। अगर आपको डाटा छः महीने का बनाना है तो आप पोस्टिंग भी छः महीने के आधार पे करोगे। अगर आप साल भर का लेकर चलते हो तो पोस्टिंग भी कैसे करोगे, आप साल भर लेकर चलोगे। Journal entry day by day होती है, इसमें नो डाउट है ना भाई, सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? जर्नल एंट्री आपकी कैसे होती है सर? डे बाय डे होती है। अच्छा, लेज़र कैसे होता है? डे बाय डे होता है, वीकली होता है या मंथली होता है, हाफ ईयरली होता है, क्वार्टरली होता है या ईयरली होता है? अब इसमें कंफ्यूजन रहती है। अगर मैं ये कहूँ कि आप मंथली बनाइए तो आप कहोगे सर बहुत ज़्यादा वर्क हो जाएगा, क्योंकि एक एंट्री का दो अकाउंट में ओपन करना पड़ता है, और अगर आप एक दिन में दस या सौ ट्रांजैक्शन कर रहे हो तो तीस दिन में कितने हो गए, तीन सौ हो गए। तो तीन सौ के हिसाब से लेज़र कितने क्रिएट हो गए, छः सौ लेज़र क्रिएट होंगे। तो आप जो लेज़र क्रिएट करेंगे वो as per the business transaction पे क्रिएट करेंगे, यानी जैसा बिजनेस का ट्रांजैक्शन है, अगर छोटा है तो आप मंथली ले सकते हैं, अगर बड़ा है तो आप डेली करिए। और कमाल की बात मैं आपको बताऊं, जितने भी सॉफ्टवेयर मार्केट में आ रहे हैं उनमें से एक सॉफ्टवेयर का मैं यहाँ पे नाम लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करके आपको सिर्फ इसमें करना क्या रहता है, जर्नल एंट्री करनी है। जैसे ही आप जर्नल एंट्री करेंगे ऑटोमेटिक लेज़र क्रिएट हो जाएगा, ऑटोमेटिक ट्रायल क्रिएट हो जाएगा, automatic PL trading balance sheet सब कुछ क्रिएट हो जाएगा। यानी ये सॉफ्टवेयर इतना ज़्यादा एडवांस है कि आपको सिर्फ आपका पहला स्टेप फॉलो करना है और पहला स्टेप फॉलो करते रेस्ट ऑफ द जितने भी स्टेप हैं वो ऑटोमेटिक क्या हो जाएंगे, फुलफिल हो जाएंगे, ठीक है। तो अब आप लोगों के दिमाग में एक चीज़ आ रही होगी कि सर एक बात बताओ, ज़रूरत ही क्या है ट्रायल पढ़ने की, ज़रूरत ही क्या है लेज़र करने की? जब हमारा सॉफ्टवेयर इतना ज़्यादा एडवांस है तो क्लास एलेवेंथ में खाली जर्नल एंट्री पढ़ा के सिलेबस कंप्लीट करा दो, क्या ज़रूरत है पीएल पढ़ने की, बैलेंस शीट पढ़ने की? अरे भैया ज़रूरत ये है कि आप अंदर के एलिमेंट को तो समझो, ये जो बैलेंस आया है ये कैसे आया है कम से कम ये तो समझो। आप अपने फ्यूचर में C A, C S, C W A होने वाले हो आप लोग, तो भविष्य में इसका यूज़ करोगे, क्लाइंट आपसे पूछेगा ये बैलेंस कैसे आया, तो आप ये तो जवाब नहीं दोगे ना कि अरे यार सॉफ्टवेयर का था ये, मैं क्या जानूँ कैसे आया, मैंने तो खाली एंट्री की है। एंट्री जूनियर स्टाफ करते हैं, क्योंकि आपने एक पॉइंट ये भी पढ़ा था, बुक कीपिंग पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था? तो बुक कीपिंग में कितनी एक्टिविटी इन्वॉल्व होती हैं? दो एक्टिविटी इन्वॉल्व होती हैं, एक रिकॉर्डिंग इन्वॉल्व होती है, दूसरी क्या इन्वॉल्व होती है, क्लासिफिकेशन इन्वॉल्व होता है। लेकिन जब आप अकाउंट की बात करते हो तो अकाउंट में तीन एक्टिविटी इन्वॉल्व होती हैं, और जब आप अकाउंटेंसी की बात करते हो तो वहाँ पे छः एक्टिविटी इन्वॉल्व होती हैं। याद कराऊँ मैं? बुक कीपिंग में दो, पहला क्या था, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, बुक कीपिंग में कितनी एक्टिविटी, दो। पहला क्या था, रिकॉर्डिंग, दूसरा क्लासिफिकेशन। अगर मैं अकाउंटिंग, अकाउंटिंग, अकाउंटिंग की बात करूं, जिसे आप अकाउंट भी कहते हैं, तो इसमें आपका रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन, समराइजिंग आ जाएगा। और अगर मैं अकाउंटेंसी की बात करूं, अगर मैं किसकी बात करूं, अकाउंटेंसी की, recording, classification, summarising, analysis, interpreting और कम्युनिकेशन, ये आ जाएगा। यानी complete knowledge of the accounting is called the accountancy. ये चीज़ें आपको बताई गई हैं, ऐसा नहीं है कि ये चीज़ें मैं नया आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ें आपको चैप्टर वन में ये चीज़ें बताई जा चुकी हैं। लेकिन वही हाल है ना कि तुम तो ठहर परदेसी, साथ क्या निभाओगे। पढ़ा मैं भले रहा हूँ, दो दिन बाद पूछूंगा फिर कहोगे सर पता नहीं क्या पढ़ा दिए थे, याद ही नहीं है, है ना। अरे हूँ हाँ बोल दो, हुकारी ले लो। हाँ सर, चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आपकी उम्र में हम भी यही करते थे। आइए फिलहाल हम लोग किस पे चलते हैं, ट्रायल पे चलते हैं। तो ट्रायल स्टार्टिंग कब होती है? When ledger is a end. Trial की स्टार्टिंग कब होती है? When the ledger is a end, the trial is a beginning. जब आप ट्रायल की बात करते हो बेटा, तो ट्रायल बेसिकली अपने पांचों एलिमेंट पे वर्क करता है। कितने एलिमेंट पे कार्य करता है? अपने पांचों एलिमेंट पे वर्क करता है। यानी जब आप ट्रायल का फॉर्मेट देखोगे ना, तो ये जो मैंने फॉर्मेट बनाया है यही ट्रायल का फॉर्मेट है। ये ट्रायल का आपका क्या है, फॉर्मेट है। इसमें आपका क्या लिखा रहेगा, पर्टिकुलर लिखा रहेगा।
इसमें आपका डेबिट लिखा रहेगा और इसमें आपका क्या लिखा रहेगा, क्रेडिट। अब कुछ ब... अच्छा एल एफ, एल एफ भी रखना है, चलो रख लो, क्या दिक्कत है, चलो हमने एल एफ भी रख दिया, ठीक है, एल एफ, ठीक है। अब देखो इस ट्रायल ट्रायल बैलेंस को अब हम आपके सामने पांच पॉइंट लिख रहे हैं। आप मेरे आप मुझे सोच कर जवाब दीजिएगा कि इसका बैलेंस किस साइड लिखा जाएगा, ठीक है। मैं आपको पांच पॉइंट पहले लिख दूंगा, उसके बाद पूछूंगा, तो आप मेरे को बताना कि सर ये डेबिट में जाएगा या क्रेडिट में जाएगा या जिसमें भी जाना होगा आप मेरे को बताना, ठीक है। मैं यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट मैंने लिख दिया एसेट्स, दूसरा पॉइंट मैंने लिख दिया कैपिटल, तीसरा पॉइंट मैंने लिख दिया लाइबिलिटी, चौथा पॉइंट मैंने लिख दिया इनकम, लास्ट में एक और पॉइंट मैंने लिखा Expense, ठीक है। एक लास्ट पॉइंट मैंने लिख दिया क्या आपका Expense. तो अब आप मेरे को जवाब दीजिए कि एसेट्स का अमाउंट है, जैसे मान लीजिए मशीन है, बिल्डिंग है, प्लांट है, गुडविल है, ठीक है। मैंने अलग अलग एग्जाम्पल ना लिखकर एक पर्टिकुलर पॉइंट ले लिया। अगर मैं लाइबिलिटी की बात करूं तो लाइबिलिटी में बिल पेबल हो गया, क्रेडिटर हो गया, है ना, आउटस्टैंडिंग Expense हो गया, तो ये तो आपकी क्या है, लाइबिलिटी है ना, क्या है ये आपकी लाइबिलिटी है। इनकम की बात करूं तो मान लीजिए सेल है, कमीशन रिसीव है, रेंट रिसीव है, ठीक है, इंटरेस्ट रिसीव है, तो ये आपका इनकम हो गया। और अगर Expense की बात करें तो सैलरी हो गया, परचेज हो गया, वेजेस हो गया, रेंट हो गया, डेप्रिसिएशन हो गया, तो ये आपका Expense है। कैपिटल, ये आप जान ही रहे हो कि कैपिटल होता क्या है, है ना। तो यहाँ पर मैंने अलग अलग एग्जाम्पल ना लेकर प्रॉपर पांच हेड ले लिए हैं और इन्हीं को हम एलिमेंट ऑफ अकाउंट कहते हैं, ठीक है। तो आप सोचिए और जवाब दीजिए कि अगर कोई भी एसेट्स है तो उसका बैलेंस किस साइड लिखा जाएगा, डेबिट साइड या क्रेडिट साइड। तो ऑलवेज याद रखिए कि एसेट्स का बैलेंस ऑलवेज किस साइड लिखा जाता है, डेबिट साइड लिखा जाता है। क्यों? क्योंकि आपने रियल अकाउंट का रूल पढ़ा है जिसमें कहा जाता है डेबिट व्हाट कम इन। सही है कि गलत है? सही है ना, डेबिट व्हाट कम इन। और अगर क्रेडिट की बात करोगे तो क्रेडिट में क्या बोलता है, क्रेडिट व्हाट गोज आउट. सही है ना। फिलहाल इतना रूल आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना याद रखिए कि अगर एसेट्स का कोई बैलेंस है तो उसे आप किस साइड लिखोगे, डेबिट साइड लिखोगे। पॉइंट क्लियर हो गया। ठीक उसी प्रकार जब हम कैपिटल की बात करते हैं जितने लोगों ने जर्नल एंट्री मुझसे पढ़ी है, पढ़ी है कितने लोगों ने, हाथ उठा लीजिए एक बार। वेरी गुड। तो मैंने आपको एक चीज़ बताया था क्या, कि ये तीनों एक बिरादरी के हैं, ये तीनों क्या हैं, एक बिरादरी के हैं, और ये दोनों आपके क्या हैं, एक बिरादरी के हैं। यानी इन तीनों का बैलेंस, इन तीनों का बैलेंस क्या होगा बेटा, क्रेडिट होगा। इन तीनों का बैलेंस क्या होगा आपका, क्रेडिट होगा, क्योंकि एक ही बिरादरी के हैं ना, एक ही क्या है, बिरादरी के हैं। और अगर हम Expense की बात करें तो Expense किस बिरादरी का है? अब आप कहोगे सर एसेट्स की बिरादरी का है, तो इसका बैलेंस क्या होगा आपका, डेबिट। इसका बैलेंस क्या होगा आपका, डेबिट। लो आपका ट्रायल बैलेंस कंप्लीट हो गया, चैप्टर खत्म। अब आप कहोगे कि सर मजाक कर रहे हो या सीरियस हो आप? बेटा मैं सीरियस हूँ, आपको भले मजाक लगे, लेकिन आपका चैप्टर यहीं पे ख़त्म हो गया। इससे ज़्यादा, हाँ इससे ज़्यादा कुछ नहीं है ट्रायल बैलेंस, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है बेटा ट्रायल बैलेंस। और हमेशा एक चीज़ और याद रख लीजिएगा कि ये जो एसेट्स है, यानी ध्यान दीजिएगा, एसेट्स प्लस Expense ये दोनों बराबर होंगे किसके, कैपिटल प्लस लाइबिलिटी प्लस क्या आपका इनकम के। क्यों, ध्यान दीजिएगा। अब एसेट्स, कैपिटल और लाइबिलिटी, इसको तो आप जान ही रहे हो, एसेट्स, कैपिटल और लाइबिलिटी ये तो आप जान ही रहे हो ना। अब आप कहोगे सर कहाँ जान रहे हैं, अरे अकाउंटिंग इक्वेशन नाम का चैप्टर पढ़े हो ना, जिसमें कहता है कि assets is equal to capital plus क्या आपका लाइबिलिटी है ना। तो ठीक उसी प्रकार Expense किससे रिलेटेड है आपके, इनकम से ही तो रिलेटेड है। यानी अगर Expense बढ़ा तो इनकम रिड्यूस हो गई, और अगर Expense रिड्यूस हुआ तो इनकम क्या हो गई आपकी, इंक्रीज हो गई ना। तो यही कॉन्सेप्ट है कि कुछ अलग कॉन्सेप्ट है? यही कॉन्सेप्ट है ना। बातें समझ में आ गई? तो हमेशा याद रखिए, जैसा डबल प्रिंसिपल रूल कहता है, डेबिट बराबर क्रेडिट, तो क्रेडिट बराबर क्या होगा आपका, डेबिट होगा। अब आपकी संतुष्टि के लिए एक सवाल कर लेते हैं, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर प्रैक्टिकल खोलिएगा, थ्योरेटिकल मत खोलिए, प्रैक्टिकल खोलिए, प्रैक्टिकल इलस्ट्रेशन ना खोलिए, प्रैक्टिकल खोलिए, सीधा सीधा प्रैक्टिकल पे आइए, हाईवे ना करें। ले है कि नहीं है? है।
अच्छा मैं, हाँ मिल गया। दूसरा देखिए, क्वेश्चन नंबर टू देखिए। अच्छा, जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं या लाइव पढ़ेंगे तो वो अपना डी के गोयल की किताब और पेज नंबर है 14.31, ये नई वाली किताब है, ठीक है। डी के गोयल की क्वेश्चन से किताब से सवाल करा रहे हैं हम, और 14.31, ठीक है। आप क्वेश्चन ओपन कर सकते हैं। देखिए इसमें क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर टू देखिए, सभी लोग देखेंगे, है ना किताब सबके पास? जिनके पास नहीं है प्लीज़ दूसरे के साथ शेयर कर लेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है from the following balance taken from the book of the mister Dwarka Prasad and the son as on the thirty first March दो हज़ार तेईस, prepare the trial balance in the proper form. Cash in hand क्या है आपकी, एसेट्स है ना, किधर जाएगा, डेबिट या क्रेडिट? डेबिट। देखो सुनो मेरी बात, Trail Balance करना है तो आपको पहले ये पता होना चाहिए कि ये है क्या, एसेट्स है, लाइबिलिटी है, कैपिटल है, इनकम है, या फिर आपका क्या है, Expense है। जैसे कैश इन हैंड बोला मैंने, तो ये आपके लिए क्या है, एसेट्स है ना। बैलेंस किधर लिखा जाएगा, डेबिट साइड में। फिर लिखा है आपका बैंक ओडी। देखो बैंक ओडी क्या होता है, कितने लोगों को पता है? Bank OD, bank overdraft, bank से ज़्यादा पैसा निकाल लेना बैंक ओवरड्राफ्ट है। अच्छा वेरी गुड। चलो आपके अकाउंट में कितना पैसा है भैया बता दीजिए। अकाउंट है नहीं है, मान लो आपके पापा का अकाउंट है, ठीक है, कितना पैसा है, एक हाइपोथेटिकल लीजिए, मान लो पचास हज़ार है। क्या आप पचास हज़ार एक रुपया निकाल पाएंगे? करके देखिए, लिखेगा क्या लिखेगा, शायद एरर ऐसे कुछ करके दे देगा ना, मिनिमम बैलेंस पता नहीं से कुछ लिखेगा। देखिए एक चीज़ जानिए, ये आंसर अगर आप दे देंगे कि सर बैंक से ज़्यादा पैसा निकाल लिया वो ओवरड्राफ्ट है, ये आंसर गलत है आपका, क्योंकि ये सुविधा सिर्फ और सिर्फ आपके करंट अकाउंट वालों के लिए रहती है। अकाउंट के तीन क्लासिफिकेशन होते हैं। अगर आपने पहला चैप्टर मेरे से पढ़ा होगा तो मैंने आपको बताया था कि जब फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन मैं बता रहा था तो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में मैंने आपको ये बताया था कि पैसे का लेन देन और पैसे, पैसा यानी मनी, और मनी को मैंने कितने भाग में कन्वर्ट किया था, तीन भाग में कन्वर्ट किया था। पहला क्या था, कैश था, दूसरा क्या था, कॉइन था, और तीसरा क्या था आपका, बैंक बैलेंस था। फिर मैंने बैंक बैलेंस को तीन भागों में फिर बांटा था। पहला था सेविंग, दूसरा था फिक्स्ड डिपॉजिट, और तीसरा क्या था आपका, करंट अकाउंट। और करंट अकाउंट में मैंने ये बताया था कि यूज़र के पास ये बेनिफिट होता है कि वो अपने डिपॉजिट से ज़्यादा पैसा क्या कर सकता है, विड्रॉ कर सकता है।
और वो जो विड्रॉ कर रहा है अपने करंट अकाउंट से ज़्यादा, मोर देन डिपॉजिट, वो आपका ओवरड्राफ्ट कहलाता है, ओडी कहलाता है। और ये ओडी क्या बाद में जमा किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा? तो इट इज़ द लाइबिलिटी और assets, it is the liability. तो कहाँ शो करोगे, क्रेडिट साइड या debit side? Credit side. Point clear हो गया, कोई समस्या? ओके, नेक्स्ट पॉइंट कहता है आपका ओपनिंग स्टॉक। अरे स्टॉक है, स्टॉक यानी एसेट्स है, तो किधर जाएगा? डेबिट साइड जाएगा ना, किधर जाएगा आपका? ठीक है, बातें समझ में आ गई। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, क्या पढ़ेंगे एक बार? नेक्स्ट पॉइंट कहता है परचेज। परचेज क्या है आपके लिए? आ, नहीं कहाँ है, हाँ ये रहा परचेज। Expense है ना, किधर जाएगा, डेबिट या क्रेडिट? डेबिट है ना। देन उसके बाद कहता है परचेज रिटर्न। अब सोचो ज़रा, अगर परचेज डेबिट तो परचेज रिटर्न किधर? ऑब्वियसली क्रेडिट साइड में। किस साइड में? क्रेडिट साइड में। पॉइंट क्लियर। देन कहता है आपका सेल, इनकम है ना, किधर जाएगा, क्रेडिट या डेबिट? क्रेडिट ना, वेरी गुड। भैया जवाब दे दो यार, काहे दही जमा के बैठे हो, हैं? जवाब दो भैया। अगला पॉइंट कहता है ट्रैवलिंग Expense. अब देखो खर्चा है, हैं? अच्छा सेल, अब सेल अगर क्रेडिट है तो सेल रिटर्न क्या होगा? ऑब्वियसली। नेक्स्ट ट्रैवलिंग Expense, खर्चा है ना, it is the debit. Discount allowed, allow किया है आपने, आपके लिए प्रॉफिट है कि लॉस है? लॉस, तो लॉस है, किधर जाएगा? किधर जाएगा? डेबिट में जाएगा। भैया लॉस है ना, तो लॉस किधर जाता है? क्यों कॉन्सेप्ट से हट रहे हो, क्यों कॉन्सेप्ट से हट रहे हो? मत हटो प्लीज़। डिस्काउंट रिसीव आपको मिला है, इट इज़ द प्रॉफिट, किधर शो करोगे? Credit side. Machinery assets show the debit side. Land and building debit. Debtor assets ना, डेटर क्या है आपका? एसेट्स है, किधर शो करोगे? Okay, creditor, creditor, creditor payment करना है ना, it is the liability, show which side, debit side और credit side? Credit side, that's good. Bill receivable debit side, it is the assets. Bill payable, it is the liability, show in a credit side. Okay, capital, अरे तो अच्छा, what about the drawing? Drawing, drawing, drawing या ड्राइंग डेबिट होगा क्रेडिट होगा? जितने बच्चे डेबिट बोल रहे हैं या सॉरी जितने बच्चे क्रेडिट बोल रहे हैं, भाई साहब सब गलत। कारण क्या है? क्योंकि कैपिटल के अपोजिट ड्राइंग होता है, कैपिटल की वजह से ड्राइंग, ड्राइंग की वजह से कैपिटल रिड्यूस होता है, तो उसको आपको किस साइड भेजना पड़ेगा? डेबिट साइड भेजना पड़ेगा।
किस साइड भेजना पड़ेगा? डेबिट। अब इसी में अगर एडिशनल कैपिटल दे दिया था, दे देता तो क्रेडिट शो करो ना, मेरा क्या जा रहा है? सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? देखो कॉन्सेप्ट पकड़ के चलो, और अगर आपका बेस क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो फिर सिर्फ यही क्वेश्चन नहीं, हार्वर्ड से भी क्वेश्चन आएगा तो वो भी सॉल्व कर लोगे, ठीक है? हैं? अरे दूसरे दुनिया से, दूसरे गोला से, ठीक है। हॉवर्ड, हॉवर्ड, अब कहोगे सर हॉवर्ड कहाँ है? अरे हमें क्या पता, मुंह से निकल गया, बस बोल दिया। नहीं है बेटा, वर्ल्ड का बहुत बड़ा यूनिवर्सिटी है, अपना था गुरुजी का, लेकिन पूरे नहीं हुआ क्या। आगे देखो, रेंट, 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 पीएचडी तो बेटा वहीं से करूँगा, चाहे जो हो जाए, इंडिया से नहीं पीएचडी करूँगा, बाहर से करूँगा, भले हमको श्रीलंका जाके पीएचडी करना पड़े। <laughs> है क्या चलता है? 2023 चलता है ना, 25 में क्वालिफाई हो हम। Salary, salary, salary debit, loan देखो क्रेडिट में दे दिया है। अच्छा खाली अगर लोन देता, खाली लोन देता, ये क्रेडिट डेबिट नहीं देता तो क्या करते? तो अब कंफ्यूजन रह जाती है, क्योंकि लोन आप ले भी सकते हो, लोन आप दे भी सकते हो। अगर आप लोन दे रहे हो इसका मतलब आप वो आपकी एसेट्स है, और अगर आप ले रहे हैं तो वो आपकी क्या है, लाइबिलिटी है। तो फिलहाल यहाँ क्रेडिट दे रखा है, क्रेडिट में दिखाएंगे। फिर कहता है इंटरेस्ट ऑन लोन। अब बताइए इंटरेस्ट ऑन लोन आपके लिए प्रॉफिट है कि लॉस है? इंटरेस्ट ऑन लोन आपके लिए प्रॉफिट है कि लॉस है? आपने लोन लिया था, अब आपको इंटरेस्ट देना पड़ रहा है, तो ये आपके लिए क्या है? किधर लिखोगे, डेबिट या क्रेडिट? Debit side. बातें समझ में आ गई कि नहीं आ गई? लॉस का बैलेंस किधर लिखा जाता है बेटा? है क्रेडिट साइड। अच्छा चलो बेटा सॉल्व करते हैं, यहाँ पे लिखेंगे। चलिए जल्दी बनाइए, चलिए बेटा जल्दी से फॉर्मेट बनाइए। और बेटा याद रखिए अभी घर के लिए कम से कम 15 क्वेश्चन दूंगा मैं। हाँ सर, तो इसीलिए बहुत ध्यान से समझिए। अरे अब इतना छोटा चैप्टर है, अब इसके लिए क्या हम 2 हफ्ता इंतज़ार करें? बेटा हम अपनी तरफ से देंगे। चलो फॉर्मेट बन गया सबका? भाई मेरा तो बन गया। पहला स्टार्ट करो कैश इन हैंड। ये बच्ची पहला पॉइंट देखिए, कैश इन हैंड। तो यहाँ पे मैं फ़िलहाल डी आर और सी आर लिख दे रहा हूँ, मैं लगा दे रहा हूँ चार हज़ार पाँच सौ। दूसरा बैंक ओवरड्राफ्ट, तो बैंक ओडी कितना बेटा जल्दी से बताएंगे, आठ हज़ार। फिर ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक बीस हज़ार, ठीक है। मैं डायरेक्ट पोस्टिंग कर रहा हूँ, ठीक है भैया। परचेज अस्सी हज़ार, परचेज रिटर्न, परचेज रिटर्न हाँ जी कितना, दो हज़ार। देन सेल, सेल एक लाख तीस हज़ार, okay thank you. Then sale return five thousand, all right. Then next travelling expense, travelling expense कितना है, अठारह सौ। देन डिस्काउंट अलाउ, क्रेडिट और डेबिट, क्रेडिट और डेबिट, डिस्काउंट अलाउ क्रेडिट और डेबिट, क्रेडिट क्यों?
गुड। हाँ याद रखिए, आपके टीचर आपसे पूछ सकते हैं क्यों, तो आप जवाब दे दीजिएगा कि सर ऐसे इसी वजह से, और अगर वो ना बोले तो आप पूछ लेना सर क्यों। डिस्काउंट रिसीव, ये इनकम है ना, एक तरीके से प्रॉफिट है हमारे लिए, ठीक है, credit. And, uh, machinery, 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 where I post, debit और क्रेडिट? डेबिट ना, ठीक है। How much? 24,000। Okay, uh, next, uh, land and building, where I post, debit और credit? Mister Ramanuj, where I post, debit और credit? Debit, 50,000। Okay, next, uh, debtor. अच्छा, अब मान लीजिए यहीं पे प्रोविज़न फॉर डेटर होता तो किधर जाता? प्रोविज़न फॉर डेटर, चलो जो बताएगा, नहीं मैं कुछ नहीं बोलूँगा, नहीं कुछ नहीं, मेरे पास नहीं है आज कुछ देने को। बोलो, प्रोविज़न फॉर डेटर होता तो, चलो अनुष्का के जेब में जो टॉ-, टॉफ़ी है वो उसको दे दिया जाएगा, चलो बैग में है। चलो बताओ, अगर प्रोविज़न फॉर डेटर होता तो किधर जाता, डेबिट या क्रेडिट? आंसर देना जवाब नहीं है, मुझे कॉन्सेप्ट जानना है। फॉर डेटर अगर होता तो किधर जाता? चलो तुम आउट हो, चलो जाओ हटो। और कोई होमवर्क लिख लीजिए, कल पता करके बताइएगा मुझे। वैसे आंसर क्रे-, वैसे आंसर क्रेडिट होता है, लेकिन क्यों होता है ये आप मेरे को कल बताएंगे, ठीक है। चलो क्रेडिटर बताओ बेटा। 8,500। ओके, आ, नेक्स्ट बताएंगे मुझे बिल रिसीवल। तो बिल रिसीवल कितना है? 2,850 रुपया, राइट। ओके, आ, बिल पेबल 1650, ठीक है। ओके, आ, कैपिटल सिक्सटी थाउजेंड ना? हाँ तो मैं तो चेक कर रहा था ना। आ, मैं तो चेक कर रहा था, I am just checking out. अरे बस ये बेटा साठ हज़ार में तीन जीरो नहीं चार जीरो होता है लल्ला, कोई बात नहीं, मुझे भी पता है आप खाली चेक कर रहे थे। ड्राइंग, हाँ दु, दुनिया को हम चेक करते हैं, बच्ची हमको चेक कर रही हैं। चलिए बढ़िया है, कोई तो चेक करने वाला मिला। हाँ नेक्स्ट रेंट डेबिट ना, देन रेंट के बाद सैलरी है बेटे, सैलरी, तो सैलरी कितना बेटा? तीन हज़ार छः सौ। देन नेक्स्ट क्या है आपका? लोन है ना, तो लोन कितना? क्रेडिट है तो क्रेडिट साइड में ही लिखेंगे। और इंटरेस्ट ऑन लोन ये आपके लिए एक्सपेंस है, लॉस है, तो ये किधर जाएगा? डेबिट साइड बारह सौ। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? बस यही करना है बेटा। अब बताओ, अभी आप जब मैंने कहा कि चैप्टर ख़त्म हो गया तो कुछ बच्चों की आंखें दो गुना बढ़ गई थी, कुछ बच्चों की आंखें दो गुना इंक्रीज हो गई थी, इतनी बड़ी बड़ी हो गई थी। अरे सर क्या बोल रहे हो? अब बताओ क्या है इसमें? ए भैया बेटा आप जल्दी से आप मुझे क्रेडिट और डेबिट दोनों जोड़ कर बताइए, और क्रेडिट बताओ। हाँ सेम है ना, तो बस और क्या चाहिए। लो हो गया आंसर करेक्ट। दो लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पचास, दो लाख इक्कीस हज़ार छः सौ पचास। बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? ख़त्म हो गया आपका Trial Balance. बताइए Trial Balance ख़त्म हो गया भैया, अब कुछ नहीं इसमें करना है। तो अब एक काम करो बेटा, एक काम करो, पहले होमवर्क लिखो। तीन चार पाँच छः, चलो जाओ, मेरा दिल बहुत बड़ा है। खाली आपको ज़्यादा नहीं करना, तीन चार पाँच छः ही तो है। अरे तीन से छः, तीन एक क्वेश्चन तो हुआ। एक बात बताओ, छः में से तीन घटाओगे कितना आएगा? तीन में से बेटा तीन में छः में से तीन घटाओगे कितना आएगा? तो तीन ही क्वेश्चन करना है ना, सिंपल। नोट कर लिया सबने? हाँ जी भैया नोट कर लिया है। तो चीज़ें समझ में आ गई? एक मिनट ए भैया, चीज़ें समझ में आ गई? तो अगर चीज़ें समझ में आ गई तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए चैनल के लिंक को। बाकी आप सभी अपना अपना ख्याल रखिए, मुझे इजाज़त दीजिए, मिलेंगे कल, तब तक के लिए जय भोलेनाथ। हाँ नहीं नहीं तू पूरा बोल दिया, पूरा बोल दिया, चला हम जयकारा लगा हुआ थे। आए हाँ बोलो बोलो, हर हर महादेव। <laughs>